श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव भगवान भोलेनाथ आप सभी की मनोकामना पूर्ण करे। इसी के साथ आज के उपाय जानकारी लेके आई हूँ। जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी आने वाला है महाशिवरात्रि पर्व और महाशिवरात्रि पर अपने जीवन की समस्याओं को दूर करने के लिए अगर आप कुछ उपाय करते हैं तो आपकी समस्याओं का समाधान होगा और आपके सिद्ध होंगे। तो आपको उपाय बताने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को बेल आइकन के साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी उपाय जो भी जानकारी दूँ वो जल्दी जल्दी पा सको और अपने जीवन में उन उपायों को अपना सको। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आपका व्यापार व्यवसाय नहीं चल रहा है, व्यापार में रुकावट आ रही है, बिजनेस आपका अच्छा नहीं चल रहा है, आपका कारोबार अच्छा नहीं चल रहा है, तो आपको महाशिवरात्रि वाले दिन इस उपाय को अवश्य कर लेना चाहिए। इस उपाय क्या है, आपको लेना है एक धतूरा और धतूरा लेके इस धतूरे को आपको हल्दी में डुबोना है, यानी कि हल्दी में हल्दी घोलकर और इस धतूरे को हल्दी में अच्छे से कर लीजिए। उसके पश्चात इस धतूरे को महाशिवरात्रि के रात्रि में इस धतूरे को भगवान शिव पर चढ़ा के आना है और कुछ समय बाद, मतलब कि पाँच दस मिनट बाद इस धतूरे को उठाकर वापस से आपको लाना है घर पे और घर पे लाकर धतूरे को आप लाल कपड़े में लपेट कर आपके व्यापार व्यवसाय वाले स्थान पर इसको रख दीजिए। आप देखेंगे कि आपके कार्य में जो रुकावट आ रही है ना वो दूर हो जाएगी और आपके कार्य बढ़ने लगेंगे। बिजनेस जो है ना वो आगे बढ़ने लगेगा, व्यापार में जो रुकावट है वो दूर हो जाएगी।
इसी के साथ जो दूसरा उपाय है वो है रोग मुक्ति के लिए। किसी भी तरह का भयानक से भयानक रोग हो, कितना ही इलाज करवा लिया हो आपने लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा हो, तो आपको ये धतूरे का उपाय अवश्य कर लेना चाहिए। महाशिवरात्रि के दिन आपको लेना है सात धतूरे, जिसमें से आपको एक धतूरे पर मोली लपेटना है, जो लाल लच्छा होता है ना उसको लपेटना है। और जब आप धतूरे पर मोली लपेट रहे हो उस समय आपको चंद्रमौली भगवान का स्मरण करना है। साथ ही छह धतूरे जो आपने लिए हैं उनको आपको हल्दी में अच्छे से करना है। पूरे छह धतूरों को अच्छे से हल्दी में कर लीजिए। और जिस धतूरे पे आपने मोली लपेटा है उस धतूरे को आपको भगवान शिव की शिवलिंग पर चढ़ाना है। ऊपर की तरफ उसको रखना है, आपको जो शिवलिंग है ना उसके ऊपर रख देना है। और फिर जो दूसरा धतूरा है वो आपको गणपति जी के स्थान पे रखना है। तीसरा धतूरा कार्तिकेय के स्थान पे रखना है। चौथा धतूरा है उसको आपको वाले स्थान पे रखना है। और आपको सभी को पता होगा कि ये स्थान कहाँ पर है। भगवान शिव के जो मंदिर में आप जाते हैं तो शिवलिंग रखा रहता है, वहाँ पर इनका स्थान किस जगह पे है अगर नहीं पता है तो मैं आगे की वीडियो में आप लोग कमेंट करेंगे तो ज़रूर बताऊँगी। पांचवा धतूरा जो रखना है वो माँ जगदम्बा के हस्त कमल के वहाँ पर रखना है। और जो छठा धतूरा है ना उसको आपको कलश में रखना है, जहाँ पर भगवान शिव की पांच कन्याएं रहती हैं। साथ ही आपको जो सातवां धतूरा है ना वह उस धतूरे को आपको जहाँ से जलाधारी बहती है और जल गिरता है वहाँ पर रखना है।
और उसी चढ़े हुए धतूरे को फिर से उठाना है और उसको घर लेके आना है और अवधूतेश्वर महादेव या चंपेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए जो व्यक्ति बीमार है उसको स्पर्श कराते हुए बेलपत्री के पेड़ के नीचे उस धतूरे को आप रख दीजिए।
धीरे धीरे करके रोग में आराम मिलने लगेगा। ये उपाय आपको महाशिवरात्रि वाले दिन करना है।
और जैसे कि आप सभी को पता है कि जो शिवरात्रि है ना, वो हर महीने आती है, तो हर महीने की शिवरात्रि पे भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। लेकिन
अठारह तारीख को जो पड़ने वाली महाशिवरात्रि है उस मौके को आप मत छोड़िएगा और इसी महाशिवरात्रि पे इस उपाय को कर लीजिएगा। उपाय जानकारी अच्छे लगे हों तो कमेंट करके शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिख दीजिएगा।
श्री
फिर मिलते हैं उपाय जानकारी के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे।